जिन बच्चों ने क्वेश्चन नंबर 11 नहीं देखा था वो ध्यान से देख लें, तो फिर हम क्वेश्चन नंबर 12 पे चलते हैं। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो बेटा, क्वेश्चन नंबर 11 है ये, प्रश्न संख्या 11। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब तुरंत कर लीजिए। प्रश्न संख्या 12 आपके सामने तुरंत आ रहा है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई, इस वीडियो को डिटेल में भी देख सकते हो। क्वेश्चन ध्यान से देखिए, कह रहा है कि सत्यापित कीजिए, मीन्स इसका मतलब कि इसे प्रूव करना है, ठीक है। देखिए इसमें दो पार्ट दिया होता है, एक एल एच एस यानी लेफ्ट हैंड साइड, एक R H S right hand side. तो एक जो आप यहाँ देख रहे हो ना, एल एच एस मैंने ऊपर लिखा है, यक्स का क्यूब प्लस वाई का क्यूब प्लस जेड का cube minus three x y z. और जो आर एच एस है जो कि मुझे बराबर के इधर लिखना था, क्योंकि हमारे यहाँ जगह कम थी इसलिए मैंने ऐसा लिखा है, बाकी ये L H S equal R H S ऐसे लिखा जाना चाहिए, यानी ऊपर वाला पार्ट यहाँ रहेगा, बराबर लगेगा बीच में, और ये भाग इधर रहेगा, ठीक है। हमें क्या करना है, इसमें एल एच एस या आर एच एस को लेकर के उसे प्रूव करना है दूसरे वाले के इक्वल। चलिए करके दिखाते हैं। सबसे पहले हम आर एच एफ ले लेंगे, ठीक है। आप लोग क्वेश्चन एक बार फिर से लिख लेना, नहीं मैं फिर से लिख ही देता हूँ क्योंकि बच्चे बड़े शैतान होते हैं। चलो मैं लिख देता हूँ, आर एच एस ले लिया, मैं ना लिखता तब भी काम चला लेता ऊपर, लेकिन सिखाना जो है। चलिए जल्दी जल्दी से फटाफट हमारे साथ इसे लिखते चलिए, जब समझने वाली बात आएगी तो रुक जाना। स्टॉप। देखो इनको लेकर के हमें ऐसा हल करना है, कैलकुलेशन करना है कि ये आ जाए। करते हैं, हमारे पास ये सिंपल वाले फार्मूले हैं, हम इनको ओपन करेंगे ऐसे प्यार से, सीधे साधे जो भी हैं। हमें पता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर का सूत्र क्या होता है, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर और माइनस टू ए बी होता है। ए की जगह पे एक्स, बी की जगह पे वाई, इतना हो गया। बीच में प्लस का साइन है, प्लस, इसको ओपन करोगे, ये ए है ये बी है, तो ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two a b, फिर प्लस का साइन है तो प्लस लगाओगे, नीचे लिखेंगे क्योंकि आगे जगह कम है इसलिए हम प्लस यहाँ लिख देंगे। ए माइनस बी का होल स्क्वायर यानी ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two a b, जैसे था मैंने वैसे लिख दिया, इसमें कुछ भी चेंज नहीं किया। सिंपल सा है भैया, आगे बढ़ चलो बाबू जल्दी जल्दी। ये जैसे था इनको वैसे लिख लो, ये जेड है भाई, गड़बड़ ना करो, जेड है ठीक है, टू नहीं है। सुनते जाओ देखते जाओ तभी समझ में आएगा। यहाँ पर यक्स का स्क्वायर है, इसमें खोजो, यहाँ पे यक्स का स्क्वायर है, वाई का स्क्वायर है, वाई का स्क्वायर है, जेड का स्क्वायर, सभी दो दो बार हैं, जुड़ जाएंगे तो टू एक्स का स्क्वायर, टू वाई का स्क्वायर और ये टू जेड का स्क्वायर, ध्यान देना, माइनस टू एक्स वाई और फिर minus two y z minus two z x.
कोई दिक्कत नहीं किसी को ना बच्चा। चलो इसमें से अब हमारे पास एक बहुत ही अच्छा चीज़ निकल रहा है, वो क्या है पता है आपको? ध्यान दीजिए, समझिए। इसे तो हम ऐसे लिख लेंगे, x plus y plus z, पूरे में टोटल से हम दो कॉमन निकाल सकते हैं। दो कॉमन अगर हम निकालेंगे तो सीधा सीधा यक्स का स्क्वायर धन वाई का स्क्वायर और क्या बचेगा, धन जेड का स्क्वायर, जो भी है सिर्फ दो हट जाएगा बस, माइनस ये यक्स वाई धन वाई जेड, धन नहीं भैया देखो यहाँ माइनस है, यहाँ हर जगह माइनस है, तो हर जगह माइनस ही रहेगा, कहीं भी इसमें प्लस नहीं आएगा। ध्यान दीजिए, आपका जो सिद्ध करना था वो आ गया है। ये दो से दो कट जाएगा क्योंकि दो ये हर में है, ये अंश में है, ठीक है। ये जो यहाँ पे बचा है ना, ये इतना का बराबर फार्मूला होता है। अगर आपने पीछे के दोनों क्वेश्चन देखे हैं तो आपको यहाँ से बात क्लियर हो गई होगी। एक लाइन मैं नीचे और भी लिख सकता हूँ चूँकि नीचे जगह बच रही है, ठीक है, डोंट वरी। बराबर हम लिख सकते हैं क्या, एक लाइन मैं लिख ही देता हूँ, x plus y plus z, x का स्क्वायर वाई का स्क्वायर जेड का स्क्वायर यक्स वाई, ओ सॉरी यहाँ पे फिर देखो मिस्टेक ना भाई, देखो यही चिन्ह तो यहाँ मैं लिख रहा हूँ, यही चिन्ह तो यहाँ लिख रहा हूँ, यही चिन्ह तो यहाँ लिख रहा हूँ, तो बदलेगा नहीं, ठीक है। Y Z minus Z X, clear, कोई डाउट नहीं ना। लिख लीजिए, बराबर कितना हो गया L H S, hence proved इति सिद्धम। ये जो आया है पूरा पूरा ना, ये बराबर इसके होता है, ये फार्मूला है, सर्वसमिका है, ठीक है। नहीं देखे हो तो आप लोग देख लेना, पिछला जो आ, मैंने क्वेश्चन नंबर इलेवन और टेन पढ़ाया था उसमें आपको ये फार्मूला बताया गया था। डिस्क्रिप्शन में देखिए लिंक है, आप जाके देख लीजिएगा, कमेंट करिएगा, नहीं मिलेगा लिंक तो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन और नाइन का और इलेवन का हम लिंक दे देंगे, कमेंट करना, ठीक है। आपका क्या नाम है, नाम जरूर बताना और ज़िले का नाम भी बताना, कौन सा बोर्ड है ये भी बताना, जिससे कि हम बेहतर कर सकें आपके लिए, ठीक है। सोलह नवंबर से लाइव चलाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़ना, जिससे अधिकतर बच्चे आराम से पढ़ सके, पूरे पूरे एक एक घंटे की क्लास, लेकिन दो सौ बच्चे लाइव आने चाहिए कम से कम, ठीक है। आएंगे ना, बोलो आप लोग लेके आना, सभी को बता दो, एक क्वेश्चन नहीं दस दस क्वेश्चन होंगे एक दिन में, सोलह नवंबर से। थैंक यू. वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके जाना।